पत्नी ने पती को रंगे हाथ पकड़ा, महिला इंस्परक्टर के साथ इश्क फर्मा रहे थे दरोगाजी, पत्नी ने मारा च्छापा, मच गया बवाल, हंगामा, शोर शराबा, यहाँ इखटी भीड बता रही है, यहाँ कुछ जैसा हुआ है, जो शायद बरदाश्ट के बा और ओप लगा रही है, आखिर ऐसा यहाँ क्या हुआ, किसने किसकी जिन्दकी बरबात की बताएंगे आगे, लेकिन अब जरा इस तस्वीर को देखिए, एक महिला, एक पुरुष को कुछ लोगों ने चारो तरब से खेरा हुआ है, और देखते देखते शुरू हो जाती है मार पीट, और जिनको पीटा जा रहा है, वो दोनों यूपी पुलिस में इंस्पेक्टर हैं, मामला आगरा का है, जहाँ एक महिला इंस्पेक्टर को अपने ही विभाग की इंस्पेक्टर के साथ इश्क लडाना महंगा पड़ गया, आगरा के थाना रकाब गंज की महिला थाना प्रभारी अपने प्रेमी के साथ रंगे हाथों पकड़ी गई, उसका प्रेमी भी इंस्पेक्टर है, जो अभी मेडिकल लीव पर चल रहा है, पूरी घटना का खुलासा तब हुआ, जब इंस्पेक्टर की वीभी खुद वहाँ पहुची, और फिर शुरू हुआ ऐ पिटने वाला युवक बनियान पहने था और दो लोग उसके साथ मार फीट कर रही हैं, यही नहीं, दो महिलाओं ने रकाब गंज महिला थाना प्रभारी, शैली राणा को भी पकड़ रखा था और उसको थपड़ जोड रही थी, बता जा रहा है पुलसकर्मी का, पेचले कई दिनों से अपने घर से संपर कम हुआ, तो पतनी को शक होना शुरू हुआ, पतनी ने पती की सारी जानकारी जुटानी शुरू कर दी, पती कहां जा रहा है, किस से मिल रहा है, फिर उससे कहीं से जानकारी मिली, कि उसका पती पवन आगरा में है, बस फिर क्या था, वो अपने भाई, भावी, बेटी और भतीजी के साथ आगरा पहुँच गई, वहाँ खुलासा हुआ कि उसके पती के संबंद आगरा में तैनाद इंस्पेक्टर शेली राणा से है, उस सीधे परिजनों के साथ धाना रकाब गंज पहुँच गई, वहाँ महिला इंस्पेक्टर क खर से बाहर खुच लिया और फिर जो हुआ वो आपके सामने है, घटना का वीडियो वाइरल हुआ तो पलिस विभाग में हड़कम पमच गया, मामला पलिस विभाग से जुड़ा था तो अधिकारियों को समझ नहीं आ रहा था कि इस मामले में किया क्या जाए, लेकिन फिर आखिरकार पलिस ने कारवाई करते वे मामला इंस्पेक्टर को सस्पेंड कर दिया और मामले में तीन लोगों को गरफतार किया, मामला इस्पेक्टर ने सोचा भी नहीं होगा कि एक शादी शुदा इंस्पेक्टर से इश्क लड़ाना उसे इतना महंगा पड़ जाएगा, इतना ध्यान शायद वो लोगों की समस्याओं को सुनने में लगाती अपनी ड्यूटी पर देती तो शायद कानून की इस्तिती बहतर होती लेकिन उस घटना ने महिला के चरित्र के साथ साथ पोले पुलस विभाग पर सवाल या निशान लगा दिये है